नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मई 2023 के बड़े सोमवार के दिन करें 108 चावल और 2 लौंग का ये महा उपाय, आपके हर जीवन का दुख हो जाएगा समाप्त। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके जीवन में खींचा हुआ चला आएगा धन। मई महीने में पड़ने जा रहा है महासोमवार। ये कोई साधारण सा सोमवार है बल्कि महासोमवार है। बताया जा रहा है महाशिवरात्रि के बराबर का ये ताकतवर सोमवार होगा, जिस दिन अगर आप थोड़ी सी भी पूजा साधना और उपाय करते हैं तो साक्षात आपको भोलेनाथ का वो आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद जीवन से आपके हर दुआ, तकलीफ, परेशानी खत्म हो जाएगी। दूसरी तरफ अगर आप बैसाख के बड़े सोमवार के दिन 108 चावल और 2 का वह उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में आपको इस वीडियो में करने जा रहे हैं, जिसके बारे में साफ-साफ हमारे धर्मशास्त्र में लिखा हुआ है, तो आपकी कैसी ही इच्छा हो वो जरूर ही पूरी हो जाएगी। देखिए दोस्तों, धर्मशास्त्र में साफ-साफ लिखा हुआ है, ये इस महीने में भगवान विष्णु जी को प्रसन्न करना बहुत ही ज्यादा शुभ और फलदायी समझा जाता है। इसी महीने भगवान शिव जी की भी आराधना की जाती है ताकि उनकी हमको हासिल हो सके। आखिर इस महीने भगवान भोलेनाथ और भगवान विष्णु जी की कैसे पाया जा सकता है, चलिए आपको बताते हैं। देखिए, भगवान विष्णु जी भगवान भोलेनाथ जी को अपना इष्ट मानते हैं। भगवान भोलेनाथ जी भगवान विष्णु जी को अपना इष्ट मानकर के पूजा करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि बैसाख महीने के बड़े सोमवार के दिन अगर कोई भी व्यक्ति थोड़े से भी उपाय करता है, उस ऐसे उपाय से उसको करोड़ों वापस से लाभ मिलता है। बैसाख महीने की शुरुआत 7 मई 2023 से की है, इसका समापन 5 जून 2023 को होगा। ये पूरे 28 दिन का महीना होगा। इस दौरान अगर आप बस बड़े सोमवार के दिन वह उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में हम आपको बताने आ रहे हैं दोस्तों, तो आपके जीवन का कोई तकलीफ हो, दुख हो, दर्द हो, परेशानी हो, वो हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। और आपके जीवन की जो भी इच्छा होगी, चाहे वो नौकरी बंद पड़े, व्यापार को चलाने की इच्छा वो, चाहे संतान प्राप्ति की इच्छा हो या कैसी भी इच्छा हो, वो जरूर ही पूरी होगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, बैसाख महीने के बड़े सोमवार के दिन अगर आप अपने जीवन का बस 2 या 4 मिनट निकाल करके चावल और लौंग का वह उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो मान के चलिए दोस्तों, आपके जीवन में आपका रुका हुआ धन आपको मिल जाएगा। आपके जीवन धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। आपका बंद पड़ा व्यापार जो चल पड़ेगा। आपके जीवन में आप बहुत कामयाब होंगे। जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता हासिल होगी, क्योंकि यहाँ पर आपको साक्षात भगवान विष्णु जी और भगवान।
भोलेनाथ जी का आशीर्वाद और वरदान हासिल होगा। इसीलिए दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ और भगवान विष्णु जी की कृपा और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, भगवान जी, भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता हासिल हो, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय भगवान विष्णु, जय भगवान भोलेनाथ जी की। और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा ताकि आपकी राशि के अनुसार हमको कोई भी उपाय पता चलता, जिस उपाय से आपको कोई लाभ पहुंच सके वो हम आपको आपके रिप्लाई के माध्यम से बता देंगे। इसीलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक, अंत तक आपने ही लिए नहीं अपने पूरे परिवार के भले के लिए देखिएगा। देखिए दोस्तों, ये जितने भी उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं ये ऐसे उपाय हैं जो बड़ी आसानी से आप दो चार मिनट निकाल करके सोमवार के दिन कर सकते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों, इस सोमवार के दिन पूरे सोलह के ऐसे शुभ योग बन रहे हैं जो आपके जीवन में एक चमत्कारी बदला लेकर के आएंगे अगर आपने ये उपाय कर लिए जिसके में आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों, एक एक करके हम आपको सारे उपायों के बारे में बताते हैं, परंतु आपसे विनती है वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। भगवान शिव को जप करता दुखहर्ता समझा जाता है। भगवान शिव सृष्टि के संचालन करते हैं। कहा जाता है कि अगर किसी भी मनुष्य के जीवन में भी तरह की परेशानी चल रही हो, किसी भी तरह की दिक्कत का वो सामना कर रहा हो, बस यष्ट के बड़े सोमवार के दिन अगर वो भगवान भोलेनाथ को लोटा जल अर्पित करें, उसके बाद एक सौ आठ चावल का दान करें, भगवान भोलेनाथ को वो अर्पित करें, तो समझा जाता है इतना करने भर से उस व्यक्ति के जीवन के सारे कष्ट, सारी परेशानियां, सारी दिक्कतें हमेशा के लिए खत्म हो जाती हैं। बस आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना, भगवान भोलेनाथ को आप एक सौ आठ चावल के दाने चढ़ाने जा रहे हैं वो टूटे फूटे नहीं होने चाहिए, क्योंकि कभी भी भगवान भोलेनाथ जी को कोई भी चीज हम नहीं चढ़ाते हैं। दूसरा, अगर आप चाहते हैं कि जो आपके गुप्त शत्रु हैं आपको जो नुकसान पहुंचाना चाहते हैं वो आपका कुछ भी ना बिगाड़ पाएं, तो दोस्त तो बैसाख महीने के बड़े सोमवार के दिन जाएं, किसी भी शिवालय जाएं, वहां पर पहले एक लोटा जल भगवान भोलेनाथ को अर्पित करें, उसके बाद भगवान भोलेनाथ को दो लौंग अर्पित करें। इतना करने भर से आप मान के चलिए दोस्तों, जो आपके गुप्त शत्रु हैं, जो आपको पहुंचाना चाहते हैं, वो आप कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। ये उपाय सिर्फ बैसाख महीने के बड़े सोमवार के दिन किया था और समझा जाता है बैसाख महीने के सोमवार के दिन दो लौंग का आप ये उपाय करते हैं तो आपके जो भी शत्रु होते हैं वो आपका कुछ भी नहीं पाते हैं, क्योंकि भगवान भोलेनाथ किसी भी व्यक्ति को अगर आशीर्वाद दे दें तो उस व्यक्ति का साक्षात काल भी आकर के कुछ नहीं बिगाड़ सकता है।
तीसरा, अगर आप चाहते हैं आपके जीवन में चारों दिशाओं से धन आना शुरू हो जाए तो दोस्तों ये उपाय कीजिए जो हम आपको बताने आ रहे हैं। और दोस्तों ये उपाय अगर आप करते हैं तो मान के चलिए आपके जीवन में जो धन आएगा वो रुके भी, टिकेगा भी और उसमें वृद्धि भी होगी। भगवान भोलेनाथ जी के मंदिर जाने से पहले आपको ऐसा एक लोटा जल लेना है जो आपके घर का जल हो और उसमें दो चार बूंद गंगाजल मिला लेना है, क्योंकि गंगाजल मार्केट बड़ी आसानी से मिल जाता है। फिर इसी पानी को आपको भगवान भोलेनाथ को अर्पित करना है। उसके बाद 108 गेहूं के दाने भगवान भोलेनाथ जी को चढ़ाना है। अगर ये उपाय आपने बैसाख महीने के बड़े सोमवार के दिन कर लिया तो आपके जीवन में जहां पर एक तरफ धन सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी, दूसरी तरफ आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से खींचा हुआ चला आएगा और जो धन वो रुकेगा भी, टिकेगा भी और उसमें वृद्धि भी होगी। चौथा उपाय बताने हम जा रहे हैं आपको ये है दोस्तों इच्छा पूर्ति का महा उपाय। और ये उपाय जो भी करता है उस व्यक्ति की इच्छा पूरी हो जाती है। अगर आप चाहते हैं कैसे भी आपकी इच्छा हो वो भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद पूरी हो जाए तो दोस्तों 108 आंकड़े के फूल की माला बनाइए और वो भगवान भोलेनाथ को बैसाख महीने के बड़े सोमवार के दिन चढ़ा दीजिए। अगर आपने ये उपाय कर लिया तो दोस्तों मान के चलिए ही इच्छा हो आपकी वह पूरी हो जाएगी, क्योंकि आंकड़े के जो फूल होते हैं भगवान भोलेनाथ जी को बहुत ही प्रिय होते हैं। कहा जाता है आंकड़ों के फूल में भगवान गणेश जी का भी आशीर्वाद होता है। तो दोस्तों ये उपाय करना भूलिएगा। पांचवा, अगर आपके व्यापार में आपको लगातार घाटा हो रहा है और आप चाहते हैं कि आपका जो लगातार घाटा आप सह रहे हैं वह बंद हो जाए तो यह उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने रहे हैं। कच्चे दूध में तिल मिलाकर के भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करें और ये उपाय अगर आपने इस बैसाख महीने के बड़े सोमवार के दिन कर लिया तो आपके व्यापार में जो आपको लगातार घाटा हो रहा है वह घाटा होना बंद हो जाएगा। छठा, अगर आप किसी रोग से पीड़ित हैं, अगर आपको किसी बीमारी ने धड़ लिया है और आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं, आप चाहते हैं कि आपकी बीमारी, आपका रोग बिल्कुल ठीक हो जाए, दोस्तों बैसाख महीने के बड़े सोमवार किसी भी शिवालय जाए, पहले भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक एक पवित्र जल से करें जिसमें गंगाजल मिला हो। फिर आपको भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक फिर से गन्ने के रस से करना है। फिर आपको भोलेनाथ का अभिषेक शुद्ध पानी से करना है। अगर ये उपाय आपने इस बैसाख महीने के बड़े सोमवार को किसी भी समय सोमवार के दिन कर लिया तो मान के चलिए दोस्त तो बड़ी बीमारी ने आपको पकड़ रखा हो, कितनी बीमारी से आप एकदम ठीक हो जाएंगे। अब दोस्तों कई लोगों की जो इच्छा होती है वह ये इच्छा होती है कि उनके जीवन में उनको एक संतान की प्राप्ति हो जाए, एक विद्वान संतान की प्राप्ति हो।
जाए तो आप क्या करना चाहिए? बैसाख महीने के बड़े सोमवार के दिन किसी भी शिवालय जाएं, तीन पत्ते वाला चिकना बेलपत्र भगवान भोलेनाथ जी को सेहत लगाकर के अर्पित कर दें। अगर आपने बैसाख महीने के बड़े सोमवार के दिन ये उपाय कर लिया दोस्तों, कैसी भी आपकी इच्छा हो, पुत्र की, पुत्री की या विद्वान पुत्र की, वह इच्छा आपकी जरूर ही पूरी होगी और आपके जीवन में आपको एक विद्वान पुत्र या पुत्री की प्राप्ति होगी। आज के लिए बस इतना ही, लेकिन जाने से पहले अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।